Hey guys, welcome to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में मैं इस दुपट्टे पर Lace लगाने का एक बहुत ही इजी तरीका आपके साथ शेयर करूंगी। तो यहाँ पर मैंने एक तो सिल्वर कलर की समोसा ट्रायंगल्स वाली Lace ली है और एक ये कॉटन की Lace ली है मैंने बिल्कुल दुपट्टे के साथ मैचिंग कलर में। अब इस सिल्वर Lace के ऊपर मैंने रेड Lace को इस तरीके से रखा है और रेड कलर के धागे से मैंने सिलाई लगाकर इन दोनों लेसेस को आपस में अटैच कर लिया इस तरह। अब जब Lace की थिकनेस थोड़ी ज़्यादा होती है तो दो लेसेस को आपस में इस तरह से अटैच करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इसके लिए मैंने रेड वाली Lace को सिल्वर Lace की किनारी पर ज़्यादा दूर नहीं रखा, बल्कि इसे हमें थोड़ा-थोड़ा ऊपर चढ़ाकर ही लगाना है, क्योंकि सिलाई करते हुए ये अपने आप थोड़ी साइड पर हो जाती है। ये देखिए इस तरह से, ये देखिए ऑपोजिट डायरेक्शन में हम Lace को थोड़ा-थोड़ा इस तरीके से बेंड करेंगे, जिससे कि हमारे पास ये Lace अटैच हो जाएगी बिल्कुल अच्छे से। ये देखिए, अब यहाँ पर दुपट्टे के चारों तरफ मैंने कपड़े को फोल्ड कर लिया है और सिलाई पहले ही लगा ली है। अब हमें Lace को इस दुपट्टे के ऊपर रखना है, बिल्कुल कोने के ऊपर रख के हमें Lace को नहीं लगाना। कोने से तकरीबन दो इंच की दूरी पर हमें Lace को इस तरीके से रखना है और यहाँ पर सिलाई लगानी है। अगर हम Lace को कोने से लगाना शुरू करेंगे तो आखिरी वाला कोना सफाई से नहीं बनेगा, थोड़ा मोटा हो जाएगा कोना, इसलिए मैंने कोने से थोड़ा दूरी पर रख के ही Lace को लगाना शुरू किया है। अब इस तरह से हम यहाँ पर कोना बनाएंगे। ये देखिए, बहुत ही सफाई से हम Lace को इस तरीके से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर दो तीन सिलाइयाँ लगा लेंगे ताकि ये कोना पक्का हो जाए। ये देखिए, अब इस तरीके से Lace को हम बिल्कुल अच्छे से अटैच करेंगे। Lace को अटैच करते हुए ना तो आपको Lace वाले हिस्से को खींचना है और ना ही दुपट्टे वाले हिस्से को। अगर आपके दुपट्टे में बहुत ज़्यादा बल है तो आप पहले दुपट्टे को अच्छे से प्रेस कर लीजिए और उसके बाद ही इस पर Lace लगाइएगा। ये देखिए, इस तरह से मैंने यहाँ पर भी कोना बना लिया है बिल्कुल मजबूती से। और इसी तरह से हम बाकी के दुपट्टे पर भी Lace को अच्छे से अटैच कर लेंगे। इसी तरीके से आप चाहे तो थोड़ा चौड़ा बॉर्डर भी तैयार कर सकते हैं, या फिर तीन या चार लेयर्स भी लेसेस के एक दूसरे के साथ अटैच करके दुपट्टे पर लगा सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से कोना बना के मैंने Lace को अच्छे से सेट कर लिया है इस तरह।
अब आखिरी वाले कोने को हमें बिल्कुल इसी तरह से बनाना है। अब यहाँ पर कोना बना के हम एक्स्ट्रा Lace को काट देंगे इस तरह से, और Lace को हम इस तरीके से फोल्ड करके यहाँ पर अच्छे से सिल देंगे। तो इस तरह से मैंने बहुत simple तरीके से इस दुपट्टे पर Lace को लगाकर तैयार कर लिया है। तो गाइज़, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ बेल आइकन को भी दबा लें ताकि आपको मेरे सभी वीडियोस के अपडेट सबसे पहले मिल सकें। तो guys, thank you so much for watching. Bye bye.